Hello programmers, welcome to my channel Tarun sir. So guys, आज इस वीडियो में हम लोग कवर अप करेंगे foreach loop के कॉन्सेप्ट को PHP में। सो गाइज, आइए स्टार्ट करते हैं इसको। जूम कर लेता हूँ मैं इसको basically. Fine. So foreach loop है क्या और कैसे हम इसे यूज करते हैं ये देखते हैं। The foreach loop is used to iterate over an array. Foreach loop का इस्तेमाल हम array के प्रत्येक एलिमेंट को एक बार एग्जैक्टली इस्तेमाल करने के लिए करते हैं। दूसरे शब्दों में ऐसा भी कह सकते हैं कि कोई भी foreach loop जो हम array पर चला रहे हैं वो अपनी बॉडी के स्टेटमेंट को एग्जैक्टली उतनी बार रिपीट करता है जितने array में एलिमेंट है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमने कोई foreach loop चलाया एक ऐसे array पर जिसमें पांच एलिमेंट है, तो foreach की बॉडी जो है वो पांच बार एग्जीक्यूट होएगी। अगर हमने foreach चलाया ऐसे array पर जिसके अंदर दस एलिमेंट हैं, तो foreach की बॉडी टेन टाइम्स एग्जीक्यूट होगी। It is very handy while traversing array elements, specially जब हम एरेज को प्रिंट करवाना चाह रहे हैं या कुछ ऐसा लॉजिक बनाना चाह रहे हैं जिसमें array का प्रत्येक एलिमेंट एग्जैक्टली एक बार तो कुछ ना कुछ ऑपरेशन में मैनिपुलेट होगा ही, काम आएगा ही, तब ये बहुत ही यूजफुल है। It does not require initialization, condition and increment decrement. Normally हमने देखा है फॉर है, वाइल है, इन सब में हमें इनिशियलाइज भी करना होता है, मतलब कहीं से शुरू करना होता है लूप को, condition लगानी होती है, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट लगाना होता है, तब जाकर के लूप जो हमारा सेटअप होता है। बट foreach loop में हमें अलग से initialization, condition, increment, decrement इन सब चीजों की नीड नहीं रहती है। In case of accessing data from associative array, objects etcetera, the foreach is best suited. Specially जब हम इंडेक्स्ड array की बजाय associative array को यूज कर रहे हैं, तब foreach जो है वो काफी ज्यादा यूजफुल हो जाता है array के एलिमेंट्स को एक्सेस करने के लिए। The foreach loop have following syntax. Foreach का जो बेसिक syntax है that is foreach. Parenthesis में सबसे पहले हम उस array का या ऑब्जेक्ट का नाम लिखेंगे जिसके प्रत्येक एलिमेंट को हमें एक्सेस करना है। फिर उसके बाद एज कीवर्ड, देन वैल्यू नाम का वेरिएबल, मतलब इसका नाम आप कुछ भी रख सकते हो, एग्जैक्टली वैल्यू रखना जरूरी नहीं है। It can be anything, like मैंने वी ले दिया या ई ले दिया, मैंने कुछ भी। देन हम लूप की बॉडी में वो स्टेटमेंट लिखते हैं जो हमें रिपीट करने हैं।
ठीक है, अब इसमें होता क्या है, वैल्यू जो वेरिएबल है इसमें array की फर्स्ट वैल्यू आएगी, देन ये लूप एक बार रन होगा, फिर सेकंड वैल्यू array में से ऑटोमेटिकली इस वैल्यू वेरिएबल में आएगी, फिर से लूप दूसरी बार रन होगा, फिर थर्ड वैल्यू, फिर फोर्थ वैल्यू, इस तरीके से सारी वैल्यू एक एक करके इस वेरिएबल में आती रहेंगी वैल्यू वेरिएबल में, और ये लूप के स्टेटमेंट जो है वो एग्जैक्टली एक बार एग्जीक्यूट होते रहेंगे हर वैल्यू के लिए। गाइज आइए इसको यूज़ करके देख लेते हैं। सो, सबसे पहले मैं XAMPP चेक कर लेता हूँ स्टार्टेड है या नहीं है। वेब सर्वर ये स्टार्ट कर लिया हमने XAMPP के अंदर जाके अपाचे को। नाउ हम लोग क्या करते हैं, सबलाइम टेक्स्ट में आए, एक foreach loop के लिए फाइल बना देते हैं सबसे पहले। सो, ये यूट्यूब फोल्डर, इस पर मैंने राइट क्लिक किया, न्यू, ये हमारी न्यू फाइल बन गई। इसको मैंने सेव करा foreach demo dot P H P नाम से। नाउ इसका एच टी एम एल स्टब हमने जनरेट कर दिया foreach demo, P H P block बना दिया हमने। हमने एक array बनाया फ्रेंड्स इक्वल्स टू array, और इसमें हमने ले लिया F1 फ्रेंड्स बना दिया अरे F1, इसमें नाम दे दिया मैंने मनीष। F2 बनाया मैंने, इस F2 की पर हमने नाम दे दिया नवनीत। F3 बनाया हमने, इसमें हमने नाम दे दिया अभिदीप। F4 बनाया हमने, इसमें हमने नाम दे दिया श्याम। फाइन गाइस, इस तरीके से कितनी भी कीज हम बना सकते हैं। F4 को स्ट्रिंग बनाना होगा, ये मैंने बना दिया। नाउ प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था, हमने F1 F2 इस तरह से array में से अलग अलग एक्सेस करके प्रिंट कराया था। अब सपोज दैट मुझे इन सभी को प्रिंट कराना है, then I can use foreach, और यहाँ मैंने लिखा dollar friends as dollar value या डॉलर नेम, कुछ भी रख सकते हो आप वेरिएबल का नाम ना, कुछ भी। तो इस नेम में क्या होगा भाई, एक एक करके वैल्यूज जो हैं वो फ्रेंड्स वाले array से आती रहेगी। तो फ्रेंड्स में फर्स्ट वैल्यू थी मनीष, तो फर्स्ट टाइम आ जाएगा नेम में मनीष। फिर सेकंड वैल्यू है नवनीत, तो ऑटोमेटिकली फ्रेंड्स से सेकंड टाइम में नेम में आ जाएगा नवनीत। फिर थर्ड टाइम में आ जाएगा अभिदीप, फिर फोर्थ टाइम में आ जाएगा श्याम। एंड इनको हमने क्या करा भाई, इको करा दिया, echo dollar name comma B R. Fine guys, इसको हमने सेव कर लिया। अभी एग्जीक्यूट कर लेते हैं। तो एग्जीक्यूट करने के लिए मैंने ब्राउज़र स्टार्ट किया, यहाँ लोकल होस्ट स्लैश फोल्डर का नाम था मेरा यूट्यूब, इसके अंदर नाम फाइल का है अपने पास में, एक सेकंड मैं भूल गया, अभी जस्ट दिया था, foreach demo. So for dash each dash demo dot P H P. Fine guys, ये आ गया हमारे पास। अच्छा, अल्टरनेटिव सिंटैक्स की अगर हम बात करें, so we can try this, हम ये यूज कर सकते हैं और and foreach, let's see, check करें इसको, परफेक्ट। तो ये अल्टरनेट सिंटैक्स भी है हमारे पास में, केवल डू वाइल में अल्टरनेट सिंटैक्स नहीं था, बाकी for while do while, sorry for while और foreach, इन तीनों लूप में अल्टरनेट सिंटैक्स हमारे पास अवेलेबल है। ऑल्थो मैं इस वीडियो ट्यूटोरियल में प्रेफर करूंगा कर्ली ब्रैकेट वाला मेथड, क्योंकि मोस्ट ऑफ द प्रोग्रामर्स जो हैं वो ज़्यादातर सी, सी प्लस प्लस के बैकग्राउंड से आते हैं। फाइन गाइस, अभी कैसा होता है, कई बार हमें की और वैल्यू दोनों एक्सेस करनी है, सो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, उसके लिए हम लोग ये करते हैं, if you want to fetch both index and value of array then you can use following foreach loop. Dollar array as, सीधा जो डॉलर वैल्यू लिख रहे थे उसकी बजाय हम लिखते हैं डॉलर की एरो डॉलर वैल्यू। तो ऑटोमेटिकली क्या होएगा, फर्स्ट टाइम की में फर्स्ट की आ जाएगी, वैल्यू में वैल्यू आ जाएगी उसकी की। फिर second time second key second value, third time third key third value and so on. So मैं चाहता हूँ सपोज एफ वन एफ टू ये इंडेक्स भी मुझे प्रिंट कराने हैं, so I write it as, uh, मैंने एक वेरिएबल ले लिया f num arrow f name. So यहाँ पे मैंने प्रिंट करा दिया dollar f num equals to का निशान स्ट्रिंग फॉर्मेट में आएगा भाई। सो फाइन। सो अभी क्या होगा, सबसे पहले एफ नम में आ जाएगा एफ वन और डॉलर नेम में आ जाएगा मनीष, तो ये प्रिंट कर देगा वन मनीष। फिर उसके बाद में एफ नम में आ जाएगा हमारे पास एफ टू और नेम में आ जाएगा हमारे पास में नवनीत, तो ये प्रिंट कर देगा F two Navneet, then F three Abhideep, फिर F four Shyam. Let's see, check this, एक सेकंड बाद, परफेक्ट है भाई। अच्छा जी, ये हमने एसोसिएटिव पे यूज किया, तो ऐसा जरूरी है कि एसोसिएटिव पे यूज करें? नहीं भाई, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, आप डायरेक्ट इंडेक्स array पे भी लगा सकते हो। लाइक मैंने दे दिया श्याम, विवेक, अभिदीप, स्वाति, जिम्मी, विक्रम, एक हमने दे दिया नितिन, एक हमने दे दिया अभिषेक। फाइन। सो इस तरह से बहुत सारी वैल्यूज दे दी। जीरो पे श्याम है, वन पे विवेक, टू पे अभिदीप, थ्री पे स्वाति, फोर पे जिम्मी, फाइव पे विक्रम, सिक्स पे नितिन, सेवन पे अभिषेक है। चलो दस ही कर देते हैं एलिमेंट यार, सारी मित्र मंडली का नाम डाल ही देते हैं। पंकज, तरुण, अजय, है ना। अब सारों का नाम डालेंगे तो और लंबा हो जाएगा, इतने ठीक है। सो जीरो पर Shyam, one Vivek, two Abhideep, three Swati, four Jimmy, five Vikram, six Nitin, seven Abhishek, eight Pankaj, nine Tarun, tenth Ajay. So guys देखा आपने, ये था foreach loop हमारे पास। अच्छा, इसकी पावर ये है कि हमें कोई इनिशियलाइज करने की, condition चेक करने की नीड नहीं, ऑटोमेटिकली वन बाय वन सारे एलिमेंट को एक बार एग्जैक्टली ये एक्सेस कर लेता है। सो गाइज उम्मीद करता हूँ foreach loop का कॉन्सेप्ट जो आपको इस वीडियो से समझ आया होगा। अगर कोई भी डाउट रह जाता है इस वीडियो पर कमेंट कीजिए आप लोग, मैं आपके डाउट को दूर करने की पूरी कोशिश करूंगा। गाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें एंड अपने जूनियर्स एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thanks for watching this video guys, thanks a lot, have a nice day, have fun and enjoy.